लेकिन इसके अंदर प्रेजन्ट क्या होता है इसके काम क्या करता है इसी के बारे में आज हम बात करेंगे तो चलिए फिर शुरुआत करते हैं और जानते हैं कि नियूरोबाइन फोड के अंदर क्या क्या चीज़े परजेंट होती है सबसे पहला जो आपको पता होना चाहिए वह यह है कि यह यूज क्यों की जाती है किसी की बॉड़ी के अंदर अगर विटामिन की कमी हो रही है और वह भी विटामिन बी बैसिकली यह एक स्पेसिफिक विटामिन के लिए दी जाती है लेकिन अगर नॉर्मली भी विटामिन की कमी हो रही है तब भी नियूरोबाइन फोड को डॉक्टर जो है वो सला कर देते हैं अब बात करते हैं कि इसका प्राइस कितना बैठता है एक स्ट्रिप जिसमें 30 गोलिया आती है वो 35 रुपे की आ आगे पढ़ेंगे आगे मैं आपको बताऊंगी हो सकता है कि उनसे किसी को एलर्जी हो तो बहुत सारे commence के में वहां पर हो सकते हैं और सवाल क्या है इसका की का मौपजिशन क्या क्या पर इसके अंदर होता क्या है तो इसमें विटामिन B के ही अलग अलग डेरिवेटिवस पाए जाते हैं जैसे अगर मैं बात करूं क्याल्शियम पैंटोथनेच इसी के साथ जो आपका साइनो कोबलमीन है निकोटीनमाइड है पाइरी डॉक्सिन हाइड है और राइबो फ्लेविन थाइमीन है यह सारी चीज़ें इसके अंदर पाए जाती है जिसका काम ही यह होता ह बॉडि में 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 की कमी को पूरी करने का चाहे वह को बीटीं यह जो भी है विटामिन बीटिम है उसकी कमी आपको पूरी करने है अब बात करते हैं कि जब मैं इतनी देर से बौरी हूं में वित्म hết उप मैं तो इसमें क्या ऐसी है आपकी बॉड़ी के अंदर जो आर बीसी यानि रेड बलड सेल पाई जाती है तून में उनको बनाने का ठीक है इसी के साथ ही साथ जो आपकी बॉन हैल्थ होती है उनको मजबूत करने में भी काफी मदद करती है आपका विटमी फिर है नेल्स हैं उनको हैल्थी और हमारी स्किन पर बड़े अजीब अजीब से निशान हो जाते हैं थोड़ी सी अलर्जी में ही बहुत जादा समय तक वो निशान स्टे कर जाते हैं तो ये सारी चीज़े तबीव होती है जब बॉडी में विटमिन बी की काद़ होती है इसके बाद ब्रेन को स्वस्थ रखने मे में काफी मदद करता है उसके बाद इंप्रूब्स मूड एंड जो लास्ट है आपका जो आपकी हार्ट हेल्थ होती है जो दिल से रिलेटेड बिमारियां होती है उनको भी कम करने में रिस्क औफ कार्डियो वास्किलर सिस्टम डिसीजिस या इसका क्या मतलब है कि हार्ट से है अब बात करते हुं कि अगर बॉड़ी में विटामिन वी की कमी हो जाए यानी डेफिशींसी हो जाए उससे क्या क्या प्रॉब्लम्स तेकने के लिए मिल सकती हैं जिसमें सबसे बहला होगा है दूसरा इसी के साथ मुसल जल्दी ठक जाती है आप पोड़ा सा काम करेंगे आपको ऐसा लेगा कि पता नहीं कितना काम कर दिया है और आपकी मसल्स में पेन होने लगता है उसके बाद बैलेंस प्रॉब्लम यानि आपकी बॉड़ी को बैलेंसिंग में दिक्कत आएगी फिर हार्ट रेट जो होता है वो बहुत जादा हो जाएगा रैपिड हार्ट रेट की प्रॉब्लम साथ जाती है और इसी के साथ साथ जो नंब नैस होती है अकड़न होती है फिंगर्स और हैंड में वह बहुत ज्यादा देखने के दिन आज आपको दिया ही काफी यह आपके लिए मदगार साबित होगी तो मिलते हैं ऐसी ही एक नई विडियो के साथ एक ऐसी ही नई जानकारी के साथ कि लिए आप और हुए अधाल्ड, सुध के साथ थैंक द्यूर Smith